हेलो दोस्तों दोस्तों आयुर्वेद के अंदर आपके खाने पीने की आदत और आपके लाइफस्टाइल से जुड़े हुए ऐसे बहुत से नियम होते हैं जिनको हम अगर अपनी लाइफ में इस्तेमाल करें तो कभी भी बुढ़ापा आपके जीवन में नहीं आएगा और आपका जो बॉडी है वो बिल्कुल फिट रहेगी और स्वस्थ रहेगी। दोस्तों आज के इस भागदौड़ भरे जीवन में जो इंसान होता है वो अपनी हेल्थ के लिए और अपने खाने पीने के लिए तो बिल्कुल भी जागरूक है ही नहीं और बिल्कुल लापरवाह होता है। दोस्तों असल बात तो है टाइम ही नहीं मिलता। आप जिससे पूछेंगे आप अपनी सेहत पर ध्यान क्यों नहीं दे पा रहे हैं, तो बेचारा यही बोलता है कि भाई मेरे पास टाइम ही नहीं है, मेरे को कमाने से टाइम नहीं है, मैं अपने आप पर क्या ध्यान दूं। तो दोस्तों ऐसे में अगर आप अपने आयुर्वेद के द्वारा कुछ आसान से नियमों का पालन करें तो आपको कभी भी बुढ़ापे का सामना और बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा और आप हमेशा फिट रहेंगे, हेल्दी रहेंगे और स्वस्थ रहेंगे। दोस्तों अक्सर ये देखा गया है कि आजकल लोग खाना खाने के तुरंत बाद फ्रिज का ठंडा पानी पीते हैं या फिर चिल पानी पीने का एकदम कमाल की उनको हैबिट बन चुकी है। तो दोस्तों ऐसे में आपको बता दूं कि खाना खाने के तुरंत बाद अगर आप ठंडा चिल पानी पीते हैं तो इससे आप कई सारी बीमारियों को दावत दे रहे हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो ठंडा पानी होता है एकदम चिल, जब आपके पेट में जाता है वो बिल्कुल थम जाता है। फ्रिज का ठंडा पानी है वो जब आपके पेट में जाता है तो भाई आपका खाना तो पचेगा ही नहीं, आपका खाना और आपका जो डाइजेशन सिस्टम है वो बिल्कुल खराब हो सकता है। दोस्तों इससे आपका जो डाइजेशन सिस्टम है वो बिल्कुल ठप पड़ जाता है और आपका खाना ढंग से पचता नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर आपको पानी पीने का इतना ही हो रहा है तो दोस्तों मैं ऐसा में ये कहूंगा कि आप खाना खाने के बाद जो ठंडा पानी पीते हैं चिल फ्रिज का वो मत पीजिए, लेकिन खाना खाने के दौरान आप घूंट घूंट भर पानी पी सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके, और पानी आपका दोस्तों नॉर्मल पीजिए खाना खाने के दौरान। ये बहुत ध्यान देने वाली बात है। असल बात तो ये है कि खाना खाते हुए हल्का गुनगुना पानी पीना आपकी सेहत और डाइजेशन के लिए सबसे बेहतर होता है। इसी तरह कुछ लोग होते हैं जिनको खाना खाने के तुरंत बाद चाय या फिर कॉफी पीने की आदत होती है। दोस्तों इससे होता यह है कि खाना खाने के तुरंत बाद जब आप चाय या कॉफी पीते हैं तो इसमें इससे आपके पेट में एसिडिटी बढ़ती है और खाना हजम होने में दिक्कत आती है। साथ में ये बात भी याद रखें कि खाना खाने के तुरंत बाद कोई भी फल फ्रूट नहीं खाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ऐसा करने से आपके पेट में एसिडिटी बढ़ जाती है और आप अक्सर गैस की जो शिकायत करते हैं वो इसी वजह से हो जाती है। और इसके अलावा जो सबसे खतरनाक आदत में से एक है वो दोस्तों अक्सर पुरुषों में पाई जाती है, वो ये है कि जरा सा खाना खाया और उसके बाद उनको चाहिए धूम्रपान यानी सिगरेट या फिर बीड़ी, इन सब का जो पीना होता है तुरंत खाने के बाद। तो दोस्तों अक्सर आपने जो लोग पीते हैं सिगरेट या बीड़ी उनके मुंह से ये सुना होगा, हम ये इसलिए पीते हैं भैया क्योंकि हमारा पेट सही नहीं होता और ताकि हमारा खाना पच जाए, ये हमारे डाइजेशन में काम आता है। तो दोस्तों ये सबसे बड़ा झूठ है दुनिया का। और सबसे बड़ी बात जो दोस्तों मैं कहना चाहता हूँ वो ये है, खाना खाने के तुरंत बाद जब आप सिगरेट या बीड़ी पीते हैं तो उसका जो असर होता है वो दस सिगरेट के बराबर हो जाता है। साथ ही जो कैंसर का होने का खतरा होता है वो फिफ्टी परसेंट तक बढ़ जाता है। दोस्तों कुछ लोगों को खाना खाने के बाद नहाने की आदत होती है। दोस्तों खाना खाने के तुरंत बाद नहाने के कारण जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो आपके पेट की जगह आपके हाथ पैरों में जाना शुरू हो जाता है। इस कारण जो आपकी डाइजेशन की जो पावर है वो बिल्कुल कमजोर हो जाती है। जो चिकने वाले जो खाने होते हैं, तले मसाले होते हैं, मक्खन और घी से जो बने हुए जो चीजें होती हैं, मेवा यानी काजू बादाम किशमिश और मिठाई के खाने के तुरंत बाद पानी पीने से खांसी होने की जो चांस और प्रोबेबिलिटी होती है बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। जबकि गर्म खाना, खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूजा, मूली या मकई खाने के बाद पानी पीने से जुकाम होने की संभावना हो जाती है। और भोजन करने के तुरंत बाद सोना बिल्कुल नहीं चाहिए। खाना खाने के तुरंत बाद सोने से खाना ऊपर की ओर आ जाता है और उसकी वजह से एसिडिटी और पेट की जो प्रॉब्लम बढ़ जाती है और आपका जो डाइजेशन है वो ठीक से नहीं हो पाता है। हाँ, दोपहर को खाना खाने के बाद करीब 20 मिनट के लिए आप दाईं ओर की करवट लेके लेट सकते हैं और अगर शरीर में आलस थोड़ा ज्यादा है तो भी आप आधे घंटे से ज्यादा कभी ना सोएं। वहीं रात को खाना खाने के बाद बाहर सैर करने जरूर जाएं, कम से कम 500 कदम तो चलिए ही चलिए और रात को खाना खाने के बाद कम से कम 2 घंटे बाद ही सोएं। तो दोस्तों ये हैं कुछ आयुर्वेद के नियम जिससे आप अपनी जिंदगी में ला सकते हैं और अगर आप इन्हें फॉलो करते हैं तो आपकी लाइफ ही बदल जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपको इससे कुछ सीखने को मिला हो तो दोस्तों आप इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, व्हाट्सएप करें, फेसबुक करें, ट्विटर करें और उनके साथ जरूर जानकारी शेयर करें। और दोस्तों आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट के माध्यम से पूछिए। और जाने से पहले यही कहूंगा दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपने अपना समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप फिट रहे, स्वस्थ रहे, अपना ख्याल रखें।
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.